Hello friends, welcome to W Career Academy. मैं धर्मेंद्र सिंह आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं some important rules which can help you to understand English in a better way. कुछ ऐसे महत्वपूर्ण रूल्स जो इंग्लिश को और ज़्यादा अच्छे से समझने में हमारी हेल्प करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको इंग्लिश को और इन रूल्स को अगर आपको और ज़्यादा अच्छे से अगर समझना है तो वीडियो को ध्यान से देखना और लास्ट तक देखना। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे रूल नंबर 1। और रूल नंबर 1 हमसे क्या कहता है that most of the nouns are always found in singular form but we can make them plural by putting s या es at the end of them. मतलब कि ज़्यादातर नाउन जो आपके होते हैं वो आपके पाए जाते हैं singular फॉर्म में, यानी एक वचन में, और उन्हें plural बनाया जाता है उनके अंत में s या es लगाकर। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर कोई भी नाउन जो अगर ऑलरेडी सिंगुलर है उसे यानी कि आप plural बनाने के लिए, यानी कि उसे बहुवचन बनाने के लिए आप उनके अंत में लगा सकते हो s या es। इसका मतलब किसी भी नाउन के अंत में s या es लगा देने से वो नाउन आपका बन जाता है plural। जैसे मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पे देखिए कुछ सिंगुलर नाउन ले रखे हैं। अब मुझे इनको बनाना है अगर plural, तो क्या करूंगा मैं, सिर्फ और सिर्फ इनके अंत में s या es लगा दूंगा। जैसे देखो, अगर एक बॉय है तो उसके लिए हम लोग बोलते हैं बॉय, और अगर बहुत सारे होंगे तो क्या बोलूंगा उसके लिए बॉयज। जैसे एक गर्ल है तो गर्ल बोलूंगा, और अगर बहुत सारी गर्ल्स हैं तो क्या बोलूंगा उसके लिए गर्ल्स। जैसे अगर एक सिटी है, यानी अगर एक शहर है तो सिटी, और बहुत सारी अगर होंगी तो क्या बोलूंगा उसके लिए सिटीज। जैसे एक प्लेस है, अगर एक स्थान है तो उसके लिए हम लोग बोलेंगे प्लेस, और अगर बहुत सारे स्थान हैं तो क्या बोलेंगे उसके लिए हम लोग प्लेसेस। जैसे अगर एक टेबल है तो टेबल, और बहुत सारी हैं तो क्या बोलेंगे उनके लिए टेबल्स बोल सकते हैं हम लोग। जैसे अगर एक फ़ैन है तो बोलूँगा उसके लिए फ़ैन, और बहुत सारे हैं तो क्या बोलूँगा फैंस। जैसे एक कुर्सी है तो उसके लिए बोलूँगा चेयर, और अगर आपको इसको बनाना है plural तो इसके अंत में लगा दो एस, तो क्या बन जाएगा ये चेयर्स। जैसे इसके अंत में अगर मैं एस लगाऊंगा तो क्या बनेगा पेन्स। एक दरवाज़ा है तो डोर, और बहुत सारे हैं तो क्या बोलूँगा डोर्स। अगर एक मार्कर है तो मार्कर, और बहुत सारे हैं तो क्या बोलूँगा उसके लिए मार्कर्स। जैसे एक विषय है तो उसके लिए बोलोगे आप सब्जेक्ट, और अगर इसको अगर आपको plural बनाना है तो इसमें लगा दो एस, यानी कि सब्जेक्ट्स। एक अगर कोई ऑब्जेक्ट है, वस्तु है, तो उसके लिए आप क्या बोलोगे ऑब्जेक्ट, और अगर बहुत सारी अगर वस्तुएं होंगी तो क्या बोलोगे आप उसके लिए ऑब्जेक्ट्स। जैसे अगर एक नाउन है अगर, तो आप उसके लिए बोलोगे नाउन, और बहुत सारे हैं तो क्या बोलोगे आप उसके लिए नाउन्स। जैसे अगर एक प्रोनाउन है तो प्रोनाउन, और बहुत सारे हैं तो क्या कहलाएंगे वो आपके प्रोनाउंस। एक पेड़ है तो ट्री, और बहुत सारे अगर पेड़ हैं तो क्या बोलूँगा उसके लिए ट्रीज। जैसे एक गांव है तो विलेज, और बहुत सारे अगर गांव हैं तो उनके लिए क्या बोल सकते हो आप विलेजेस। जैसे एक किताब है तो बुक, और बहुत सारी अगर किताब है तो उनके लिए बोल सकते हो आप बुक्स।
जैसे एक रूम है तो रूम बोलोगे, और अगर आपको इसको बनाना है प्लूरल तो लगा दो एस, क्या बन जाएगा? रूम्स। जैसे अगर एक घड़ी है तो आप उसके लिए क्लॉक बोलोगे, और अगर बहुत सारी अगर घड़ियां होंगी तो आप क्या बोल सकते हो उनके लिए? क्लॉक्स। जैसे एक विषय है तो आप उसके लिए बोल सकते हो यहाँ पे सब्जेक्ट, और बहुत सारे होंगे तो सब्जेक्ट्स। तो इस तरह से हम लोग किसी भी नाउन के अंत में जो सिंगुलर में पाया जाता है प्लूरल बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ उसके अंत में क्या लगा देते हैं? एस या ईएस। और नाउन कैसे शब्द होते हैं? जैसे कि मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में बताया था कि नाउन ऐसे शब्द होते हैं जो एक नाम होते हैं किसी भी लिविंग या नॉन लिविंग थिंग्स का। तो लास्ट बात जो आपको ध्यान रखनी है वो क्या ध्यान रखनी है, मैंने यहाँ पे लिखा है most of the nouns. Most of the का मतलब क्या हुआ? ज़्यादातर नाउन जो है वो आपके singular फॉर्म में पाए जाते हैं, लेकिन not all, यानी कि सभी नाउन ऐसे नहीं होते हैं जो singular फॉर्म में पाए जाते हैं। कुछ नाउन ऐसे भी होते हैं जो आपके हमेशा ऑलरेडी plural फॉर्म में पाए जाते हैं, जिनके बारे में हम लोग आगे रूल्स में सीखेंगे। तो अब हम लोग मूव करते हैं दूसरे रूल की तरफ। तो आइए जानते हैं कि हमारा रूल नंबर 2 हमसे क्या कहता है। रूल नंबर 2 हमसे कहता है that all the main verbs are always found in plural form. सभी के सभी जो आपकी मेन वर्ब होती हैं वो हमेशा पाई जाती हैं आपकी प्लूरल फॉर्म में, लेकिन but we can make them singular. हम उन्हें सिंगुलर बना सकते हैं कैसे? उनके अंत में एस या ईएस लगाकर। इसका मतलब क्या हुआ कि जितनी भी हमारी मेन वर्ब होती हैं वो सभी के सभी ऑलरेडी कैसी होती हैं आपकी प्लूरल होती हैं, यानी बहुवचन फॉर्म में होती हैं, लेकिन उन्हें सिंगुलराइज किया जाता है कैसे करके? उनके अंत में एस या ईएस लगाकर। इसका मतलब कि जो मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है वो ऑलरेडी कैसी होती है? प्लूरल होती है, और जो उसकी एस या ईएस फॉर्म होती है जब उसमें हम लोग एस या ईएस लगा देते हैं तब वो उसकी कैसी फॉर्म होती है? उसकी singular फॉर्म होती है। तो देखो मैंने आपको समझाने के लिए कुछ ऑलरेडी ये प्लूरल वर्ब ले रखी हैं। अब मैं इनको मुझे क्या करना है, इन्हें सिंगुलर बनाना है, क्या करके? इनके अंत में एस या ईएस लगाकर। जैसे गो है तो ये ऑलरेडी कैसी है? प्लूरल है। इसकी एस या ईएस फॉर्म यानी singular फॉर्म क्या बनेगी आपकी? गोज। क्या हो जाएगी इसकी? गोज। देखो डू में अगर मैं ईएस लगाऊंगा तो क्या बनेगा? डज। जैसे ईट का क्या हो जाएगा आपका? ईट्स। जैसे कम का सिंगुलर क्या होगा आपका? कम्स। जैसे अवेक का सिंगुलर क्या होगा आपका? अवेक्स। जैसे फ्लाई का आपका सिंगुलर क्या होगा? फ्लाइज। जैसे कुक का सिंगुलर क्या होगा आपका? कुक्स।
जैसे क्राई का आपका सिंगुलर क्या होगा? क्राइज। जैसे टेक का सिंगुलर क्या हो जाएगा आपका? टेक्स। जैसे गिव का सिंगुलर क्या हो जाएगा आपका? गिव्स। तो मैंने ये जितनी भी एस या ES लगाकर ये जो फॉर्म बनाई है उसकी एस या ES, ये क्या हो गई? उसकी ये singular form हो गई। जैसे यहाँ पे देखो हाइड है तो ये ऑलरेडी क्या है? प्लूरल है, मुझे इसको क्या बनाना है? सिंगुलर बनाना है, तो मैं इसमें एस या ES लगा दूंगा तो क्या बनेगी इसकी singular form? Hides. जैसे टेल का सिंगुलर क्या बनेगा? टेल्स। जैसे अंडरस्टैंड का सिंगुलर क्या बनेगा आपका? अंडरस्टैंड्स। जैसे एक्सप्लेन का आपका क्या बनेगा सिंगुलर? एक्सप्लेन्स। जैसे फाइंड का सिंगुलर क्या बनेगा आपका? फाइंड्स। जैसे डिस्कवर का सिंगुलर क्या बनेगा आपका? डिस्कवर्स। और ऐसे ही सेंड का सिंगुलर क्या बनेगा आपका? सेंड्स। और टॉलरेट का सिंगुलर क्या बनेगा आपका? टॉलरेट्स। जैसे ब्रेक का सिंगुलर क्या बनेगा आपका? ब्रेक्स। जैसे आस्क का सिंगुलर क्या बनेगा आपका? आस्क्स। और थ्रो का सिंगुलर बनेगा आपका थ्रोस। मतलब कि कोई भी मेन वर्ब में जो ऑलरेडी प्लूरल है, अगर मैं एस या ES लगा दूं तो वो बन जाती है हमारी सिंगुलर, नाउन के बिल्कुल अपोजिट। मैंने इससे पहले वाले रूल में आपको क्या समझाया कि अगर नाउन में मैं एस या ES लगा दूं तो नाउन बन जाता है आपका सिंगुलर से प्लूरल, लेकिन वर्ब इसकी ऑपोजिट होती है हमेशा। वर्ब में एस या ES लगा देने से वो क्या बन जाती है आपकी? सिंगुलर बन जाती है, जस्ट ऑपोजिट टू नाउन। मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, किसी भी नाउन में एस या ES लगा देने से वो बन जाता है प्लूरल, लेकिन किसी भी वर्ब में अगर हम लोग एस या ES लगा दें तो वो बन जाती है हमारी सिंगुलर। और मेन वर्ब हमारे कैसे शब्द होते हैं, जैसे कि मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया, ऐसे शब्द जो हमें किसी काम का होना दर्शाते हैं या ऐसे शब्द जो अपने आप में क्या होते हैं, एक्शन होते हैं। एक लंबी लिस्ट रहती है हमारे पास, खाना पीना, उठना बैठना, आना जाना, पढ़ना लिखना, पूछना जानना पहचानना, ये सब क्या होते हैं हमारे एक्शंस होते हैं, यानी कि मेन वर्ब होती हैं। तो अब हम लोग मूव करेंगे रूल नंबर 3 पर। आइए जानते हैं कि रूल नंबर 3 हमसे क्या कहता है। रूल नंबर 3 हमें बताता है एक सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के बारे में, जो कि एक एग्रीमेंट होता है हमारा सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में। क्या कहता है हमसे ये? The use of verb according to subject is called a subject verb agreement. किसका प्रयोग किसके अनुसार? वर्ब का प्रयोग सब्जेक्ट के अनुसार ही हमारा कहलाता है एक सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, जो कि हमसे सीधे सीधे ये कहता है कि अगर आपका सब्जेक्ट हो अगर सिंगुलर, अगर आपका सब्जेक्ट कैसा हो, अगर सिंगुलर हो, तो आपकी वर्ब भी कैसी होनी चाहिए, सिंगुलर। और अगर आपका सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो वर्ब भी कैसी होनी चाहिए आपकी, प्लूरल होनी चाहिए।
इसका मतलब कभी भी अगर आप सब्जेक्ट अगर आपका अगर सिंगुलर होगा तो उसके साथ हमेशा हमें कौन सी वर्ब रखनी पड़ेगी, सिंगुलर वर्ब। और अगर सब्जेक्ट अगर आपका प्लूरल होगा तो उसके साथ में हमेशा हमें कौन सी वर्ब यूज करनी पड़ती है, सिंगुलर वर्ब। देखो मैंने आपको समझाने के लिए कुछ एग्जाम्पल्स ले रखे हैं जो कि ग्रामेटिकली इनकरेक्ट हैं, लेकिन ये एग्जाम्पल ग्रामेटिकली इनकरेक्ट क्यों है? क्योंकि ये subject verb agreement को फॉलो नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि मैंने इन एग्जाम्पल्स में अगर सब्जेक्ट अगर मैंने सिंगुलर लिया है तो मैंने वहां पे वर्ब प्लूरल ले ली है, और अगर मैंने सब्जेक्ट अगर आपका प्लूरल लिया है तो मैंने वहां पे वर्ब को रख दिया है सिंगुलर में, जिसकी वजह से ये subject verb agreement को फॉलो नहीं कर रहे हैं। क्योंकि subject verb agreement हमसे ये कहता है कि अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल हो तो वर्ब भी आपकी प्लूरल होनी चाहिए, और अगर आपका सब्जेक्ट अगर सिंगुलर हो तो आपकी वर्ब भी कैसी होनी चाहिए, सिंगुलर होनी चाहिए। जैसे कि देखो, कभी भी आपने ऐसा नहीं सुना होगा कि you is my close friend, कभी सुना है आपने? कभी नहीं सुना होगा। कभी आपने ही के साथ आर यूज करते देखा है, जैसे कि he are my school friend, कभी नहीं सुना होगा। लेकिन अगर मैं इन दोनों ही एग्जाम्पल में अगर मैं इन दोनों की पोजीशन को अगर इंटरचेंज कर दूं तो यही आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे ग्रामेटिकली करेक्ट। You आपका प्लूरल सब्जेक्ट है तो इसके साथ में वर्ब भी कैसे आनी चाहिए, प्लूरल। कैसे बोल सकता हूं, you are my close friend. और ही आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है तो उसके साथ वर्ब भी कैसे आनी चाहिए, सिंगुलर। कैसे बोलूंगा, he is my school friend. जैसे इस एग्जांपल में देखो, वॉज आपकी सिंगुलर वर्ब होती है और मैंने सब्जेक्ट ले रखा है यहाँ पे प्लूरल, तो कभी भी आपने ऐसा नहीं सुना होगा we was out of city. We के साथ में हमेशा हम लोग क्या लगाते हैं, प्लूरल वर्ब। क्या बोलूंगा, we were out of city. हमेशा ध्यान रखना, अगर मैं इनकी पोजीशन को क्या कर दूं, अगर इंटरचेंज कर दूं तो ये दोनों ही आपके ग्रामेटिकली क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे। ऐसे ही कभी भी हम लोग शी के साथ में वर नहीं लगाते हैं, क्योंकि शी आपका कैसा सब्जेक्ट है, आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है और वर है आपकी प्लूरल वर्ब। तो अगर मैं इन दोनों की पोजीशन को अगर इंटरचेंज कर दूं तभी आपके दोनों ही एग्जाम्पल ग्रामेटिकली क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे। या तो मैं ऐसा बोल सकता हूं we were out of city, और या बोलूंगा she was in office. जैसे नेक्स्ट एग्जांपल में देखो, my friend आपका कैसा सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट, लेकिन मैंने वर्ब लगा रखी है यहाँ पे have plural, तो ये आपका ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है। कभी भी हम लोग my friend के साथ में कभी भी हैव नहीं लगाते हैं, क्या लगाते हैं, my friend has. जैसे यहाँ पे देखो यू आपका प्लूरल सब्जेक्ट है और हैज आपकी सिंगुलर वर्ब है, इसलिए ये भी एग्जांपल आपका subject verb agreement को फॉलो नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से ये ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है। लेकिन अगर मैं इन दोनों की पोजीशन को अगर क्या कर दूं, अगर इंटरचेंज कर दूं, तो यही दोनों एग्जाम्पल आपके ग्रामेटिकली क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे। या तो मैं ऐसा बोलूंगा my friend has many friends बोल सकता हूं, या my friend has many cars, और या कैसे बोलूंगा you have many friends.
हमेशा हमें कोई भी सेंटेंस बोलते समय subject verb agreement का खास ध्यान रखना होता है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो आई आपका प्लूरल सब्जेक्ट है और मैंने वर्ब यहाँ पे यूज कर रखी है सिंगुलर, और यहाँ पे ही आपका देखो सिंगुलर सब्जेक्ट है लेकिन वर्ब मैंने यहाँ लगा रखी है प्लूरल। तो ये दोनों ही एग्जाम्पल आपके subject verb agreement को फॉलो नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये दोनों ही आपके ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है। लेकिन अगर मैं इन दोनों में इन वर्ब की अगर पोजीशन को इंटरचेंज कर दूं तो ये दोनों ही एग्जाम्पल आपके क्या हो जाएंगे, ग्रामेटिकली करेक्ट हो जाएंगे। या तो ऐसा बोलूंगा हमेशा I do my work myself, और या क्या बोलूंगा he does his work या his homework himself, तब जाके होगा आपका ये ग्रामेटिकली इनकरेक्ट। जैसे कभी भी हम लोग ऐसा नहीं बोलते हैं कि it happen all the time, it आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है, उसके साथ कभी भी प्लूरल वर्ब नहीं ले सकते। हमें कैसी वर्ब लेनी पड़ती है, हमेशा सिंगुलर वर्ब। जैसे दे आपका प्लूरल सब्जेक्ट है तो उसके साथ हम लोग सिंगुलर वर्ब नहीं ले सकते हैं। लेकिन अगर मैं इन दोनों में अगर क्या करूं, अगर मैं यहाँ पे या तो सब्जेक्ट को चेंज कर दूं और या इन दोनों को अगर मैं चेंज कर दूं तो ये हमारे दोनों ही एग्जाम्पल क्या हो जाएंगे, ग्रामेटिकली करेक्ट हो जाएंगे। ध्यान रखना, मुझे हैपन नहीं बोलना पड़ेगा, मुझे क्या करना पड़ेगा, it happens all the time. मुझे कैसी वर्ब लेनी पड़ेगी, सिंगुलर, और ये मैंने प्लूरल ले रखी है तो मुझे इसको बनाना पड़ेगा कैसा, प्लूरल बनाना पड़ेगा। तो या तो मैं ये बोलूंगा it happens all the time, और या तो मैं ये बोलूंगा they ask good questions. जैसे लास्ट एग्जांपल में आप खुद ऑब्जर्व कर सकते हो, शी आपका कैसा सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, और वर्ब ले रखी है मैंने यहाँ पे प्लूरल। तो कभी भी हम लोग ऐसा नहीं बोलते she make delicious food, ध्यान रखना, ठीक है। और ना ही कभी हम लोग जैसे यहाँ पे देखो मैंने वी कैसा सब्जेक्ट ले रखा है यहाँ पे, प्लूरल सब्जेक्ट, और मैंने वर्ब ले रखी है यहाँ पे सिंगुलर। तो कभी भी ऐसा नहीं बोलते हम लोग जैसे कि we tells our problems to our friends. But अगर मैं इन दोनों में अगर मैं जैसे ये सिंगुलर सब्जेक्ट है तो मैं अगर वर्ब को अगर सिंगुलर बना दूं तो यही एग्जाम्पल आपका क्या हो जाएगा, ग्रामेटिकली करेक्ट। या तो मैं बोलूंगा इसको she makes delicious food, but she make नहीं बोलूंगा, हमेशा क्या बोलूंगा, she makes delicious food. और या मैं क्या करूं, यहाँ पे ये सिंगुलर वर्ब ले रखी है, मैं अगर इसका एस हटा के अगर मैं यहाँ पे प्लूरल वर्ब ले लूं तब ये आपका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, ग्रामेटिकली करेक्ट। कैसा बोलूंगा हमेशा, we tell our problems to our friends. तो फ्रेंड्स हमें इंग्लिश बोलते समय लिखते समय हमेशा एक subject verb agreement का क्या रखना होता है, ध्यान रखना होता है कि अगर आपका सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी आपकी सिंगुलर होनी चाहिए, और अगर सब्जेक्ट आपका प्लूरल है तो वर्ब भी आपकी प्लूरल होनी चाहिए। जैसे इससे पहले वाले रूल में मैंने आपको बताया था कि जो एस या ईएस वाली फॉर्म रहती है वो हमेशा कैसी रहती है, singular फॉर्म, और जो आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है वो उसकी प्लूरल फॉर्म होती है। इसीलिए थोड़ी देर पहले ये एग्जाम्पल आपके ग्रामेटिकली इनकरेक्ट थे, लेकिन अगर मैंने वर्ब को सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग अगर मैंने यूज किया, मतलब सिंगुलर के साथ सिंगुलर और प्लूरल के साथ प्लूरल, तब ये आपके एग्जाम्पल हो गए ग्रामेटिकली करेक्ट। और ये कहता है हमसे हमारा subject verb agreement. तो आइए हम लोग मूव करते हैं रूल नंबर 4 की तरफ। क्या कहता है हमसे रूल नंबर 4? रूल नंबर 4 हमसे ये कहता है That personal pronouns, not all the pronouns, सभी प्रोनाउन नहीं, सिर्फ और सिर्फ कौन से प्रोनाउंस, पर्सनल प्रोनाउंस जो है वो ऐसे प्रोनाउंस होते हैं जो हमेशा दो डिफरेंट केस में यूज किए जाते हैं। जब उनका यूज किया जाता है वाक्य के स्टार्टिंग में यानी कि सब्जेक्ट की तरह, और या वाक्य के लास्ट में यानी कि ऑब्जेक्ट की तरह। मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था कि नाउन ऐसे शब्द होते हैं जिनका आप यूज करो चाहे स्टार्टिंग में यानी सब्जेक्ट की तरह, और चाहे आप यूज करो लास्ट में ऑब्जेक्ट की तरह। नाउन रहते हैं हमेशा सेम। प्रोनाउन भी आपके सेम प्रॉपर्टी फॉलो करते हैं, सिर्फ और सिर्फ कौन से प्रोनाउन को छोड़कर, पर्सनल प्रोनाउंस को छोड़कर। पर्सनल प्रोनाउंस ऐसे प्रोनाउन होते हैं जो आपके चेंज हो जाते हैं, जिनका सब्जेक्टिव केस अलग होता है और जिनका ऑब्जेक्टिव केस अलग होता है। मतलब अगर आप इनको स्टार्टिंग में यूज करोगे तब इनका सब्जेक्टिव केस यूज होता है, और जब आप इनको वाक्य के अंत में यूज करोगे लास्ट में, तब इनका ऑब्जेक्टिव केस यूज होता है। और ये आपके पर्सनल प्रोनाउन होते हैं टोटल 7। कौन कौन से? I, we, you, they, he, she और इट। और इन 7 में से भी सिर्फ 5 ऐसे होते हैं जो आपके चेंज हो जाते हैं और 2 आपके रहते हैं सेम। जैसे एक तो आपका you same रहता है और दूसरा आपका रहता है इट आपका सेम, और बाकी ये जो रिमेनिंग 5 हैं ये आपके चेंज हो जाते हैं, इनका सब्जेक्टिव केस अलग और इनका ऑब्जेक्टिव केस अलग। आपको बहुत सिंपली तरीके से ध्यान रखना है, कभी भी अगर आपको कोई भी पर्सनल प्रोनाउन का यूज करना है अगर स्टार्टिंग में, तो कभी भी आप ये वाला केस यूज नहीं कर सकते हो स्टार्टिंग में। और कभी भी अगर आपको कोई पर्सनल प्रोनाउन का यूज करना है लास्ट में, तो कभी भी लास्ट में ये वाले केस यूज नहीं होते हैं। स्टार्टिंग में यूज करोगे तब उनका सब्जेक्टिव केस, और लास्ट में यूज करोगे तब होता है उनका ऑब्जेक्टिव केस। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर मैं आपके सामने अगर बोलूं, मुझे अगर किसी पर्सनल प्रोनाउन का यूज करना है स्टार्टिंग में, तो कभी ऐसे बोल सकता हूं जैसे मी your good friend या me is your good friend, कभी नहीं बोलूंगा। हमेशा क्या बोलूंगा मालूम है? I am your good friend. कभी भी ये वाले केस स्टार्टिंग में यूज होते ही नहीं है। जैसे मुझे स्टार्टिंग में यूज करना है, कैसे बोल सकता हूं? ऐसे बोल सकता हूं देम are coming, कभी नहीं बोल सकता। हमेशा क्या बोलूंगा? They are coming. जैसे कभी ऐसा बोल सकता हूं जैसे कि यहाँ पे जैसे us are looking for you, कभी नहीं बोल सकता हूं। हमेशा क्या बोलूंगा? We are looking for you. तो जैसे ये वाले केस कभी स्टार्टिंग में यूज नहीं हो सकते हैं, ऐसे ही ये वाले केस कभी भी लास्ट में यूज नहीं होते हैं। जैसे मैं कभी ऐसे बोल सकता हूं I am waiting for they, कभी ऐसा बोल सकता हूं I am waiting for they, कभी नहीं बोल सकता हूं। ये दे का मुझे हमेशा लास्ट में अगर यूज करना है तो क्या बोलूंगा? I am waiting for them बोलूंगा। कभी ऐसा बोल सकता हूं we are looking for he, last में यूज कर रहा हूं, ध्यान रखना, तो क्या बोलूंगा? We are looking for he नहीं बोलूंगा, क्या बोलूंगा हमेशा? We are looking for him. मुझे लास्ट में यूज करना है अगर, तो मैं कभी ऐसा बोल सकता हूं, देखो I know she, क्या बोलूंगा हमेशा? I know her. कभी ऐसा बोल सकता हूं I like ही, नहीं बोल सकता, हमेशा क्या बोलूंगा? I like him और I like हर बोल सकता हूं। कभी ऐसा बोल सकता हूं we are waiting for they, कभी नहीं बोल सकता। क्या बोलूंगा? We are waiting for them बोल सकता हूं, we are waiting for him बोल सकता हूं, we are waiting for her बोल सकता हूं, बट कभी भी we are waiting for she नहीं बोल सकता, we are waiting for they नहीं बोल सकता, we are waiting for he नहीं बोल सकता। इसका मतलब ये है कि कभी भी अगर आपको इनमें से अगर कोई भी अगर प्रोनाउन अगर यूज करना है स्टार्टिंग में तो उनका सब्जेक्टिव केस यूज करो, और अगर आपको वाक्य के लास्ट में यूज करना है तब उनका केस यूज किया जाता है हमेशा कौन सा केस उनका? Objective case. और इनका यूज कभी भी स्टार्टिंग में नहीं कर सकता हूं। कभी भी ऐसा नहीं बोल सकता देम are free, क्या बोलूंगा हमेशा? They are free. और कभी भी ऐसा नहीं बोल सकता I want to talk to they, क्या बोलूंगा हमेशा? I want to talk to them, क्योंकि मैं कैसे यूज कर रहा हूं यहां पे? लास्ट में यूज कर रहा हूं। I want to invite he बोल सकता हूं कभी? कभी नहीं बोल सकता। क्या बोलूंगा हमेशा? I want to invite him. या कभी ऐसे बोल सकता हूं I want to invite she, कैसे बोलूंगा? I want to invite her. और यू और इट आपके ऐसे प्रोनाउन रहते हैं जिनका सब्जेक्टिव केस और ऑब्जेक्टिव केस रहता है हमेशा सेम, यानी चाहे आप स्टार्टिंग में यूज करो और चाहे आप उनका लास्ट में यूज करो, हमेशा क्या रहते हैं? सेम। जैसे I am talking to you, इसमें मैंने यू का यूज किया लास्ट में, और स्टार्टिंग में अगर यूज करूंगा you are talking to me, तो भी आपका स्टार्टिंग में क्या रहा? यू रहा। जैसे मैंने बोला it is not possible और मैंने बोला जैसे कि I can do it, दोनों में क्या रहा आपका? सेम रहा। जैसे मैंने बोला it is very heavy, मैंने इट का यूज किया यहाँ पे स्टार्टिंग में, और मैंने बोला I can lift it, अब मैंने इट का यूज किया यहाँ पे लास्ट में, तो भी क्या रहा? सेम रहा। तो ये कहता है हमसे हमारा रूल नंबर 4 कि अगर आप जो है किसी भी पर्सनल प्रोनाउन को अगर आप स्टार्टिंग में यूज करोगे तब उनका सब्जेक्टिव केस, और लास्ट में यूज करोगे तब हमेशा कौन सा केस आना चाहिए उनका? ऑब्जेक्टिव केस आना चाहिए। ये कहता है हमसे हमारा रूल नंबर 4। अब हम लोग मूव करते हैं रूल नंबर 5 की तरफ। तो आइए हम लोग जानते हैं कि रूल नंबर 5 हमसे क्या कहता है। क्या कहता है हमसे रूल नंबर 5? हमसे रूल नंबर 5 ये कहता है that we always use an objective case of personal pronoun, कि पर्सनल प्रोनाउन का हमेशा हम लोग ऑब्जेक्टिव केस यूज करते हैं जस्ट आफ्टर अ वर्ब, या तो वर्ब के तुरंत बाद और या प्रीपोजिशन के तुरंत बाद। इसका मतलब वर्ब के तुरंत बाद और प्रीपोजिशन के तुरंत बाद कभी भी अगर आपको कोई पर्सनल अगर आपको प्रोनाउन अगर यूज करना पड़े तो कभी भी हम उनका सब्जेक्टिव केस यूज ना करके हमेशा उसका कौन सा केस यूज करते हैं, उनका ऑब्जेक्टिव केस यूज करते हैं। जैसे मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पे कुछ वर्ब ले रखी है, ठीक है। अब ये लेट यहाँ पे एक वर्ब है, अब लेट के तुरंत बाद मुझे इनमें से पर्सनल प्रोनाउन यूज करना है तो मैं कभी भी उनका सब्जेक्टिव केस यूज नहीं कर सकता हूं। मुझे कौन सा केस यूज करना पड़ेगा? हमेशा उनका ऑब्जेक्टिव केस। देखो कभी ऐसा बोल सकता हूं यहाँ पे लेट आई गो, क्या बोलूंगा हमेशा? Let me go. कभी ऐसा बोल सकता हूं let we go, कैसे बोलूंगा हमेशा? Let us go. कभी ऐसा बोल सकता हूं let they decide, क्या बोलूंगा हमेशा? Let them decide. कभी ऐसा बोल सकता हूं जैसे कि Let he feel happy, कैसे बोलूंगा? Let him feel happy. जैसे कभी ऐसा बोल सकता हूं let she alone, क्या बोलूंगा? Let her live alone, जैसे कि बोल सकता हूं यहाँ पे। ओके, जैसे कभी भी, जैसे मेक यहाँ पे क्या है आपकी एक वर्ब है। अब मेक के तुरंत बाद अगर मुझे क्या यूज करना है, अगर पर्सनल प्रोनाउन अगर यूज करना है तो मैं क्या करूंगा, उनका सब्जेक्टिव केस यूज ना करके हमेशा उनका ऑब्जेक्टिव केस यूज करूंगा। जैसे कभी ऐसा बोल सकता हूं मेक I rich, कैसे बोलूंगा? हमेशा मेक मी रिच। कभी ऐसा बोल सकता हूं जैसे कि मेक we rich, कैसे बोलूंगा? हमेशा मेक अस रिच बोलूंगा यहाँ पे। कभी ऐसा बोल सकता हूं मेक they feel happy, कैसे बोलूंगा? Make them feel happy. कभी ऐसा बोल सकता हूं यहाँ पे make he a good person, कैसे बोलूंगा? Make him a good person बोलूंगा। जैसे कि कभी ऐसा बोल सकता हूं मेक she a doctor, क्या बोलूंगा? Make her a doctor. You और इट तो आपके सेम रहते हैं, बाकी ये जो पांच होते हैं ये आपके जो है हमेशा कौन से केस में यूज होते हैं? ऑब्जेक्टिव केस में। जैसे यहाँ पे देखो गिव आपकी एक वर्ब है, आप कभी ऐसे बोल सकता हूँ यहाँ पे गिव I your pen, कैसे बोलूंगा? हमेशा गिव मी your pen. जैसे कभी ऐसे बोल सकता हूँ यहाँ पे give we a good suggestion, क्या बोलूंगा? हमेशा give us a good suggestion. जैसे कभी ऐसा बोल सकता हूं गिव they your pen, कैसे बोलूंगा? हमेशा गिव देम your pen. कभी ऐसा बोल सकता हूं give he a good advice, कैसे बोलूंगा? हमेशा गिव हिम गुड एडवाइस या गिव हर गुड एडवाइस। ऐसे ही टेक यहाँ पे क्या है आपकी एक वर्ब है। टेक के बाद भी अगर मुझे मान लो अगर कोई भी अगर पर्सनल प्रोनाउन यूज करना है तो हमेशा उनका ऑब्जेक्टिव केस यूज करूंगा। कभी ऐसे बोल सकता हूं take I to the hospital, कैसे बोलूंगा? हमेशा take me to the hospital या take us to the hospital या take them to the college हो गया लाइक जैसे कि, या बोल सकता हूं यहाँ पे take him to their library बोल सकता हूं, या यहाँ पे take her to the hospital. But कभी भी हम लोग ध्यान रखना उनका सब्जेक्टिव केस यूज नहीं करेंगे, हमेशा कौन सा केस आना चाहिए उनका ऑब्जेक्टिव केस आना चाहिए। ऐसे ही और किसके बाद? प्रीपोजिशन के तुरंत बाद। किसके तुरंत बाद? अगर प्रीपोजिशन के तुरंत बाद अगर कोई भी अगर वर्ब आती है तो वो भी हमेशा कौन से केस में आनी चाहिए आपकी ऑब्जेक्टिव केस में आनी चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल लिखा, यहाँ पे we are waiting, क्या बोला मैंने यहाँ पे? We are waiting, और फॉर यहाँ पे आपकी एक प्रीपोजिशन है। अब कभी ऐसा बोल सकता हूँ यहाँ पे we are waiting for they, कैसे बोलूंगा? हमेशा we are waiting for them, क्योंकि मैं उनका सब्जेक्टिव केस यूज नहीं कर सकता हूं, मुझे कौन सा केस यूज करना पड़ेगा उनका ऑब्जेक्टिव केस। कभी ऐसा बोल सकता हूं we are waiting for he, क्या बोलूंगा? हमेशा we are waiting for him. कभी ऐसा बोल सकता हूं we are waiting for she, क्या बोलूंगा? हमेशा we are waiting for her बोलूंगा हमेशा। प्रीपोजिशन के तुरंत बाद ध्यान रखना हमेशा कौन सा केस आना चाहिए उनका, सब्जेक्टिव केस नहीं बल्कि कौन सा केस आना चाहिए उनका ऑब्जेक्टिव केस आना चाहिए। देखो कभी जैसे यहां पे ऐसा बोल सकता हूं मैं, जैसे he is, okay, जैसे मैंने बोला यहाँ पे he is talking, he is talking। अब यहाँ पे टू आपकी एक प्रीपोजिशन है। अब टू के तुरंत बाद कभी ऐसे बोल सकता हूँ he is talking to I, क्या बोलूंगा हमेशा he is talking to me. कभी ऐसा बोल सकता हूँ he is talking to we, कभी नहीं बोल सकता हूँ। हमेशा क्या बोलूंगा he is talking to us या he is talking to them, he is talking to her। इस तरीके से प्रीपोजिशन के तुरंत बाद अगर कभी भी अगर कोई वर्ब आती है तो हमेशा कौन सी फॉर्म में आनी चाहिए वो? प्रीपोजिशन के तुरंत बाद अगर कोई भी अगर पर्सनल प्रोनाउन आता है तो उनका सब्जेक्टिव केस यूज ना करके हम लोग हमेशा उनका कौन सा केस यूज करते हैं, ऑब्जेक्टिव केस यूज करते हैं। जैसे देखो मैंने यहाँ पे बोला I like you, I like, मैंने बोला यहाँ पे जैसे कि I like you, क्या बोला मैंने यहाँ पे I like you more than. अब देखो यहाँ पे ये then आपकी एक प्रीपोजिशन है। अब कभी ऐसा बोल सकता हूँ I like you more than they बोल सकता हूँ, कैसे बोलूंगा मोर देन देम। कभी ऐसा बोल सकता हूँ I like you more than he, क्या बोलूंगा I like you more than him. कभी ऐसा बोल सकता हूँ I like more than she, क्या बोलूंगा हमेशा I like more than her. तो ध्यान रखना हमेशा कि अगर कोई भी अगर जो है पर्सनल प्रोनाउन अगर आता है आपका तुरंत बाद या तो किसी वर्ब के और या किसी प्रीपोजिशन के, तो उसका सब्जेक्टिव केस यूज ना करके हम लोग हमेशा कौन सा केस यूज करते हैं, उसका ऑब्जेक्टिव केस यूज करते हैं। ये कहता है हमसे हमारा रूल नंबर 5। तो आइए अब हम लोग मूव करते हैं रूल नंबर 6 की तरफ। अब हम लोग डिस्कस करेंगे रूल नंबर 6। तो रूल नंबर 6 हमसे क्या कहता है? रूल नंबर 6 हमसे कहता है that we always use an ing form of the verb. We always use an ing form of the verb just after a preposition. कि रूल नंबर 6 हमसे ये कहता है कि प्रीपोजिशन के तुरंत बाद अगर कोई भी अगर आपको वर्ब अगर यूज करनी है तो वो वर्ब आपकी आनी चाहिए हमेशा ing form में। जैसे मैंने आपको समझाने के लिए देखिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल ले रखे हैं जिनमें मैंने एक एक प्रीपोजिशन ले रखी है, ठीक है। जैसे पहला एग्जाम्पल क्या है, देखो I am going for. अब फॉर यहाँ पे प्रीपोजिशन है, अब प्रीपोजिशन के तुरंत बाद मुझे दूसरी एक वर्ब लेनी है, तो मैं कभी ऐसे बोलूंगा देखो I am going for play cricket, क्या बोलूंगा हमेशा, क्या बोला मैंने, प्रीपोजिशन के तुरंत बाद जो वर्ब आनी चाहिए वो ing form में आनी चाहिए। तो ऐसा नहीं बोल सकता I am going for play cricket, क्या बोलूंगा I am going for playing cricket. कभी ऐसा बोल सकता हूं जैसे कि यहाँ पे I am going for take lunch, क्या बोलूंगा हमेशा I am going for taking lunch. कभी ऐसा बोल सकता हूं I am going for attend a meeting, कैसे बोलूंगा हमेशा I am going for attending a meeting. कभी ऐसे बोल सकता हूं I am going for Have fun नहीं बोल सकता। क्या बोलूंगा हमेशा? I am going for having fun. कभी ऐसे बोल सकता हूं यहाँ पे I am going for take bath नहीं बोल सकता हूं, हमेशा ING form में क्या बोलूंगा? I am going for taking bath. जैसे इस वाक्य में आपकी आफ्टर क्या है, प्रीपोजिशन है। जैसे मैंने क्या बोला, I use my phone after, I use my phone after, क्या बोलूंगा? आफ्टर टेक लंच बोलूंगा या आफ्टर टेकिंग लंच? क्या बोलूंगा? I use my phone after taking lunch. जैसे कैसे बोलूंगा यहाँ पे, I use my phone after attend my class बोलूंगा या आफ्टर अटेंडिंग my class? क्या बोलूंगा? I use my phone after attending my class. कभी ऐसे बोल सकता हूं, I use my phone after wake up, कैसे बोलूंगा? After waking up. जैसे मैंने यहाँ पे देखो तीसरा एग्जांपल क्या रखा है, we take lunch before, तो कैसे बोलूंगा यहाँ पे, बिफोर कंप्लीट our work बोलूंगा या बिफोर कंप्लीटिंग our work? क्या बोलूंगा हमेशा? Before completing our work. We take lunch before drink water बोलूंगा, बिफोर ड्रिंकिंग वाटर, कैसे बोलूंगा? Before drinking water. जैसे मैंने बोला यहाँ पे we take lunch before come to office बोलूंगा, बिफोर कमिंग टू ऑफिस बोलूंगा, कैसे बोलूंगा? Before coming to office. जैसे कैसे बोलूंगा, we take lunch before play cricket, before playing cricket, क्या बोलूंगा हमेशा? Before playing cricket. जैसे कैसे बोलूंगा, we take lunch before take rest बोलूंगा या बिफोर टेकिंग रेस्ट, क्या बोलूंगा हमेशा? Before taking rest. जैसे यहां पे देखो प्रीपोजिशन है आपकी इन, तो अब बताना मुझे, ठीक है, कि मैं कैसे करके यूज करूंगा। क्या बताया मैंने कि हमेशा ING form लेनी है आपको वर्ब की, किसके तुरंत बाद? प्रीपोजिशन के तुरंत बाद। जैसे यहां पे मैंने बोला there is no harm in behave politely बोलूंगा या बिहेविंग पोलाइटली, क्या बोलूंगा हमेशा? Behaving politely. जैसे there is no harm in behave softly बोलूंगा या बिहेविंग सॉफ्टली, कैसे बोलूंगा? Behaving softly. There is no harm in learn something new everyday बोलूंगा या learning something new everyday बोलूंगा, क्या बोलूंगा? There is no harm in learning something new every day. जैसे there is no harm in help someone बोलूंगा या हेल्पिंग समवन, क्या बोलूंगा हमेशा? There is no harm in helping someone. जैसे यहां पे देखो प्रीपोजिशन क्या लगाई है मैंने यहाँ पे, then. तो जैसे मैंने बोला I would rather stay home, कि मैं घर रुकना पसंद करूंगा, then यहाँ पे क्या है आपकी एक प्रीपोजिशन है, तो मुझे बताना, ठीक है। जैसे कैसे बोलूंगा मैं, I would rather stay home than go outside बोलूंगा या गोइंग आउटसाइड, क्या बोलूंगा हमेशा? Than going outside. I would rather stay home than play with you बोलूंगा या than playing with you, than playing with you. I would rather stay home than go to a marriage party बोलूंगा या going to a marriage party, than going to a marriage party. I would rather stay home than Then going out बोलूंगा या गोइंग आउटसाइड बोलूंगा? क्या बोलूंगा? Then going outside. जैसे I would rather stay home than, क्या बोल सकता हूं यहां पे बोलो, then walking outside बोलूंगा, then walk outside. क्या बोलेंगे हमेशा? Then walking outside. हमेशा प्रीपोजिशन के तुरंत बाद अगर कोई भी अगर वर्ब आती है तो वो आपकी कौन सी फॉर्म में आनी चाहिए? आईएनजी फॉर्म में आनी चाहिए। ये कहता है हमसे हमारा रूल नंबर 6। फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैंने सिर्फ और सिर्फ आपको 6 रूल बताए हैं, बाकी के रूल्स जो है मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा। तो फ्रेंड इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपकी किसी भी टाइप का अगर आपका कोई डाउट है, क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से तरह तरह की वीडियोज़ में मैं आपको और तरह तरह की बहुत अच्छी सारी जो है ट्रिक्स और बेसिक रूल्स आपको बताता रहूंगा। लगे रहिए मेरे साथ फ्रेंड्स। जय हिंद दोस्तों।